एक छोटी स्माइल और स्ट्रॉन्ग विल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, 66वीं bpsc test series का फिफ्थ एपिसोड है। इसमें हम लोग 42वीं BPSC संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा पर आधारित कुल 150 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, इस सेट में करेंट अफेयर्स के बिल्कुल नए क्वेश्चंस को शामिल किया गया है और आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन की भी प्राप्ति होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस नेता ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? राजकुमार शुक्ल ने, और इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी शामिल थे। नेक्स्ट, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया था? चंपारण में। वैसे महात्मा गांधी ने सबसे पहले जो आंदोलन किया था वो कहाँ किया था? दक्षिण अफ्रीका में किया था। नेक्स्ट, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? दीनबंधु मित्र। नेक्स्ट, 1905 में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? बंबई में। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? कुंवर सिंह ने। और इसे इसमें पीर अली को भी जाना जाता है क्योंकि पटना में जो नेतृत्व किया था वो पीर अली ने किया था। नेक्स्ट, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? टीपू सुल्तान के साथ। और हैदर अली के साथ किस कौन सा हुआ था आपको बताना है। नेक्स्ट, कावेरी नदी कौन से राज्यों से होकर गुजरती है? कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु से होकर गुजरती है। नेक्स्ट, कोंकण रेल किन राज्यों से होकर गुजरती है? महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक से होकर गुजरती है। नेक्स्ट, भाखड़ा नंगल संयुक्त परियोजना है किन राज्यों की? हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की। और इससे लाभान्वित राज्य कौन-कौन से हैं? पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट, गारो जनजाति है कहाँ की?
गारो जनजाति मेघालय की है और मेघालय में तीन पहाड़ियाँ फेमस है, गारो, खासी और जयंतिया। ऐसा माना जाता है कि यह एक कीप के जैसा संरचना का निर्माण करता है, जिसके कारण जो बंगाल की खाड़ी क्षेत्र से आने वाली मानसूनी हवा है वो उसमें ट्रैप हो जाती है और विश्व में सबसे ज़्यादा बारिश करवाती है। अभी वर्तमान में जो चेरापूंजी के बगल में मा, मासिनराम क्षेत्र है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होती है। नेक्स्ट, कावेरी जल जल विवाद है कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच। नेक्स्ट, रेगुर नाम है, रेगुर काली मिट्टी का नाम है। नेक्स्ट, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ केनोजोइक एरा में। नेक्स्ट, भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? भारत की सर्वोच्च चोटी गॉडविन ऑस्टिन है। यदि गॉडविन ऑस्टिन गॉडविन ऑस्टिन को के टू भी कहा जाता है। यह भारत की सबसे चोटी ऊंची चोटी है। और भारत में सबसे ऊंची चोटी की बात की जाए तो वर्तमान में जो भारत की सबसे ऊंची चोटी है वो कौन है? कंचनजंगा है, जो सिक्किम राज्य में है। और गॉडविन ऑस्टिन यानी कि के टू की जब बात करते हैं तो यह भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन यह पीओके यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, जो अभी चीन और पाकिस्तान की सीमा पर अवस्थित है। नेक्स्ट, पिग्मी निवास करती है। पिग्मी जनजाति अफ्रीका में निवास करती है। नेक्स्ट, जोहान्सबर्ग विख्यात है किसके लिए? स्वर्ण खनन के लिए जोहान्सबर्ग विख्यात है। नेक्स्ट, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है और भारत दूसरे दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट, गल्फ स्ट्रीम क्या है? एक महासागरीय जलधारा है। गल्फ स्ट्रीम क्या है? एक गर्म महासागरीय जलधारा है। ग्रह जिसका कोई उपग्रह नहीं है वह कौन सी है? बुध। बुध ऐसा ग्रह है जिसका कोई भी उपग्रह नहीं है। प्लूटो कोई ग्रह नहीं है। प्लूटो क्या है? एक बौना ग्रह, इसे बौना ग्रह की श्रेणी में इसे रखा गया है। नेक्स्ट, भूपर्पटी में सर्वाधिक अधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा है?
ऑक्सीजन भूपर्पटी में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व है। ऐसा माना जाता है कि जो पृथ्वी है, पृथ्वी का ऊपरी सतह जिसे भूपर्पटी कहा जाता है, और पृथ्वी के भूपर्पटी पर सबसे ज़्यादा मात्रा जल की पाई जाती है और जल में जल का फॉर्मेशन किससे होता है? एच टू ओ से होता है, यानी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन का मात्रा जो होता है वो भूपर्पटी में सबसे ज़्यादा होता है। ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ओजोन परत के अपक्षय के लिए उत्तरदायी है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, यानी कि C F C, chlorofluorocarbon. Next, सफलतापूर्वक कार्यों को करने के हेतु पंचायती राज को पूरे सहयोग की आवश्यकता पड़ती है। किसकी? स्थानीय जनता की, यानी कि पंचायती राज का कार्य को सफलतापूर्वक करने के लिए स्थानीय जनता की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट, प्रायः किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? राज्यपाल के सलाह पर। नेक्स्ट, भारत में बीसवीं लोकसभा के लिए निर्वाचन हुए। अप्रैल मई 2019 में बीसवीं लोकसभा चुनाव हुआ था। नेक्स्ट, राज्यसभा के चेयरमैन हैं। भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के चेयरमैन हैं। नेक्स्ट, लोकसभा को कार्यकाल पूरा करने से पहले भंग किया जा सकता है। प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट, लोकसभा में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। भारत में लोक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन। नेक्स्ट, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? उत्तर प्रदेश से 80 सबसे अधिक जाते हैं और बिहार से कितने जाते हैं? बिहार से 40 सदस्य जाते हैं। नेक्स्ट, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं छह वर्षों के लिए और लोकसभा के सदस्य पाँच वर्षों के लिए चुने जाते हैं। नेक्स्ट, लोकसभा में कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? वर्ष में दो बार, यानी कि कम से कम छह महीने पे। नेक्स्ट, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं।
लोकसभा के सदस्य होते हैं, लेकिन राज्यसभा के सदस्य भी प्रधानमंत्री बन सकते हैं या फिर किसी भी मंत्री के पद पर जा सकते हैं। जैसे अगर मनमोहन सिंह की बात करें तो वे राज्यसभा के सदस्यता के द्वारा ही प्रधानमंत्री पद पर चुने गए थे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान ने राष्ट्रीय सॉरी भारतीय संविधान ने केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया है? भारत के राष्ट्रपति में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार नहीं है, बाकी संवैधानिक प्रतिकारों का अधिकार, शांतिपूर्ण एकत्र होने का अधिकार, देश भर में आज़ादी के साथ आने जाने का अधिकार, यह सब मौलिक अधिकार है। यदि संपत्ति के अधिकार की बात की जाए तो चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? एक सार्वभौम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में इसे घोषित किया गया है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में है कितने अनुच्छेद हैं? लगभग लगभग 400 अनुच्छेद हैं। नेक्स्ट, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? 1952 में। नेक्स्ट, दिल्ली है। दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र भी कहा जाता है। नेक्स्ट, हुडको, H U D C O, इसका फुल फॉर्म क्या है ये बताना है आपको। One, housing and urban development corporation. Next, भारतीय रिजर्व बैंक ने भारत के विदेश व्यापार में धन लगाने में मदद की। विदेश व्यापार के लिए यानी कि एग्जिम बैंक के द्वारा। नेक्स्ट, भारत से निर्यात होने वाली सबसे महत्वपूर्ण वस्तु कौन सी है? वर्तमान में पेट्रोलियम उत्पाद है। यदि 2018-19 की बात की जाए तो पेट्रोलियम उत्पाद का सबसे ज़्यादा निर्यात हुआ था 14.1%। उसके बाद सेकेंड स्थान पर है प्रेशियस स्टोन्स, जिसका निर्यात 7.78% किया गया है। ड्रग फॉर्मुलेशन और बायोलॉजिकल्स का 4.36% किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का कर नहीं है? सॉरी, कौन सा राज्य का कर है? कौन सा राज्य का कर है?
भूमि राजस्व कर जो है वह राज्य का कर है, बाकी आयकर, सीमा शुल्क और उत्पाद शुल्क, यह सब जो है वह केंद्र सरकार का कर माना जाता था। 2017 तक निम्नलिखित में से सबसे बड़ा एकल साधन कौन सा है जिससे भारत में राजस्व कर से सरकार को आय प्राप्त होती थी? एक्साइज ड्यूटी यानी कि उत्पाद शुल्क। नेक्स्ट, भारत में सबसे अधिक गेहूँ का उत्पादन किस राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट, नई शिक्षा नीति के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? इसका चौथा ऑप्शन गलत है। बाकी 2030 तक सकल नामांकन अनुपात यानी कि ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो 100% करना है, यह लक्ष्य है। शिक्षा पर जीडीपी का 6% खर्च करना यह लक्ष्य है। और यह जो नई शिक्षा नीति है यह की कस्तूरी रंगन समिति के रिपोर्ट के आधार पर बनाया गया है। यह जो है नई शिक्षा नीति अठारह सौ अठारह सौ छियासी के राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बाद लाया गया है। नेक्स्ट, हरित क्रांति की सफलता निम्नलिखित की उपलब्धता पर निर्भर करती है। इसका ऑल हो जाएगा क्योंकि बीजों के उच्च पैदावार किस्में, पर्याप्त सिंचाई सुविधाएँ, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक, इन सब की उपलब्धता जरूरी है। नेक्स्ट, भूमि विकास बैंक निम्नलिखित का एक अंश है। सहकारी उधार ढांचा का। नेक्स्ट, भारत में भूमि सुधार के क्षेत्र में शामिल नहीं है। किसानों को मकान ऋण देना यह शामिल नहीं है। बाकी बिचौलियों की समाप्ति, भू जोतों का एकत्रीकरण और सहकारी कृषि, यह सब जो है भारत में भूमि सुधार क्षेत्र में शामिल है। भारत में भूमि सुधार क्षेत्र जो है उसको भारत में भूमि सुधार के क्षेत्र में इन सबको शामिल किया गया। नेक्स्ट, नवीनतम जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या की औसत वार्षिक वृद्धि दर है। कमी का रुख दिखाती है। नेक्स्ट, भारत में अधिकांश व्यक्ति बेकार है किस क्षेत्र में?
कृषि के क्षेत्र में जो कार्य करते हैं उसमें अधिकतर व्यक्ति बेकार माने जाते हैं। कृषि में अगर बेरोजगारी की बात की जाए तो कृषि में दो प्रकार की बेरोजगारी दे, देखी जाती है, प्रच्छन्न बेरोजगारी और मौसमी बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या होती है? जब किसी उद्योग में जितने व्यक्ति लगे हैं एक्चुअली उसकी आवश्यकता नहीं होती, उससे कम व्यक्ति में भी काम हो, हो सकता है, यानी कि जो एक्स्ट्रा व्यक्ति हैं उन्हें बेरोजगार माना जाता है। मौसमी बेरोजगारी की बात की जाए तो मौसमी बेरोजगारी कहने का मतलब है कि जिस मौसम में कृषि की आवश्यकता होती है, कृषि में लोगों की आवश्यकता होती है, उस समय उनको रोग मिल रोज रोजगार मिलता है। उसके बाद क्या होता है कि वे बेरोजगार हो जाते हैं। तो इस प्रकार की बेरोजगारी को क्या कहा जाता है? मौसमी बेरोजगारी कहा जाता है। नेक्स्ट, आठवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जीडीपी को निम्न स्तर तक लाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, 5.6% तक किया गया था। नेक्स्ट, शुष्क बर्फ क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। नेक्स्ट, प्रकाश किरणों की प्रकृति होती है, इसमें तरंग और कण यानी कि वेव और पार्टिकल दोनों का गुण पाया जाता है। नेक्स्ट, सूर्य के प्रकाश का धरती पर पहुंचने में लगने वाला समय कितना है? लगभग 8.3 मिनट हो जाएगा, यहाँ पे सेकंड नहीं होगा, मिनट होगा। नेक्स्ट, ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः है कितना? 330 मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट, पानी का घनत्व अधिकतम होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर, यानी कि पानी का जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है तो पहले पानी का घनत्व बढ़ता है और उसके बाद घटता है। नेक्स्ट, सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था कब? सन 1930 में। नेक्स्ट, दूध उदाहरण है एक का ऑल हो जाएगा, यानी कि दूध एक विलयन है। दूध एक कोलाइडल सॉल्यूशन भी होता है और कोलाइडल सॉल्यूशन में क्या होता है, एक इमल्सिफाइड कोलाइडल सॉल्यूशन का उदाहरण है, यानी कि कहा जा सकता है कि जो दूध है, दूध एक इमल्सिफाइड इमल्सिफाइड कोलाइडल सॉल्यूशन का उदाहरण होता है। नेक्स्ट, एक पिकोग्राम बराबर होता है Ten to the power minus twelve gram के बराबर होता है। नेक्स्ट, स्टील की कठोरता के लिए बढ़ाई जाती है किसका अनुपात? स्टील की कठोरता के लिए उसमें क्रोमियम मिलाया जाता है और उसमें कार्बन का भी मात्रा होता है। नेक्स्ट, घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि यह एलपीजी द्वारा चोक हो जाता है जो दाब मापक होता है। नेक्स्ट, क्रोमेटोग्राफी तकनीक का प्रयोग होता है। फोर, एक मिश्रण को पदार्थ से अलग करने के लिए, एक रंगीन मिश्रण, एक रंगीन पदार्थ को रंगीन पदार्थों के मिश्रण से अलग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसमें कहीं कहीं पर आपको प्रभाजी आसवन के में भी किया जाता है, ऐसा भी हम देखने को मिलेगा। लेकिन एक्चुअली प्रभाजी आसवन का प्रयोग उसके लिए किया जाता है जिसमें जो टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर में बहुत कम, मतलब ऐसा सॉल्यूशन जिसके मिश्रण में के जो पदार्थ है उसमें बॉइलिंग पॉइंट में बहुत कम का डिफरेंस होता है, तब उसके लिए प्रभाजी आसवन का प्रयोग किया जाता है। लेकिन जो कलर्ड सबस्टांस है उनके पदार्थों को अलग करने के लिए क्रोमेटोग्राफी विधि का प्रयोग किया जाता है। तो मेरे हिसाब से क्रोमेटोग्राफी के लिए ये आंसर होना चाहिए। आप एक बार देख के अपना निर्धारित कर लीजिए कौन सा होना चाहिए। वैसे जो मिश्रण को अलग करने का मेथड होता है कौन कौन सा होता है? फिल्ट्रेशन जिसे निस्पंदन कहा जाता है, इवेपोरेशन जिसे वाष्पीभवन या फिर वाष्पीकरण कहा जाता है, डिस्टिलेशन जिसे आसवन कहा जाता है, और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन जिसे प्रभाजी आसवन कहा जाता है, और क्रोमेटोग्राफी को क्रोमेटोग्राफी ही कहा जाता है। तो इतने सारे मेथड है मिश्रण को एक दूसरे से अलग करने का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित होता है? साइट्रिक अम्ल जो होता है वह सिरके में उपलब्ध होता है, और एसिटिक अम्ल जो होता है वो सिरके में उपलब्ध होता है, और साइट्रिक अम्ल जो होता है वह किसमें पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है। नेक्स्ट, प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है टू हो जाएगा C A S O four whole two H two O, यह प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है। कहीं कहीं पर आपको C A S O four half H two O यह भी आपको सूत्र देखने को मिलेगा। और C A S O four two H two O जो होता है वो किसका होता है? वो जिप्सम का होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं पाया जाता है? नन हो जाएगा, यानी कि हीरा, ग्रेफाइट और कोयला तीनों में कार्बन पाया जाता है। नेक्स्ट, सूर्य पर प्रकाश निर्माण होता है किस विधि के द्वारा?
नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। और नाभिकीय विखंडन के द्वारा क्या होता है? जो परमाणु बम होता है उसमें नाभिकीय विखंडन विधि का प्रयोग किया जाता है। तो सूर्य में जो नाभिकीय संलयन की विधि होती है वो कैसे होता है? सूर्य जो होता है वो हाइड्रोजन से मिलकर बना होता है, उसमें हाइड्रोजन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो हाइड्रोजन के परमाणु जो होते हैं एक दूसरे से मिलते हैं और हाइड्रोजन के परमाणु के नाभिक जब मिलते हैं तो क्या होता है, उससे हीलियम का फॉर्मेशन होता है और हीलियम के फॉर्मेशन के द्वारा क्या होता है, उच्च मात्रा में ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा की प्राप्ति होती है? हेमेटाइट से लोहा की प्राप्ति होती है। और पीली पीच ब्लेंड से किसकी प्राप्ति होती है? यूरेनियम की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। और शुष्क सेल जो होता है, शुष्क मेल शुष्क सेल में अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है विद्युत अपघट्य के रूप में। स्वामी सहजानंद का संबंध था बिहार किसान आंदोलन के साथ। नेक्स्ट, बिहार निम्नलिखित में से किसका भारत में सर्वश्रेष्ठ उत्पादक है? लीची का सर्वश्रेष्ठ उत्पादक है बिहार। नेक्स्ट, बिहार के किस जिले में रेल पहिया कारखाना है? सारण में। और ऑप्शन का देखा जाए तो कहा जा सकता है मोकामा और मुजफ्फरपुर में भारत वैगन कारखाना है, मधेपुरा में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री है, जमालपुर में वर्कशॉप है और हाजीपुर में पूर्व में पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय है। नेक्स्ट, मुड़ी जाना जाता है। मुड़ी को एलुमिना प्लांट के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट, झारखंड में भारी मशीन निर्माण प्लांट स्थित है रांची में। नेक्स्ट, बिहार में कुल भौगोलिक क्षेत्र का वनाच्छादित प्रतिशत है लगभग 7.1%। नेक्स्ट, बिहार में गंडक नदी प्रवाहित होती है चंपारण, सारण और मुजफ्फरपुर से होकर। नेक्स्ट, बिहार की सुमेश्वर श्रेणी है इसका इन सबसे नई हो जाएगा, यानी कि पारसनाथ की पहाड़ी, राजमहल की पहाड़ी और खड़गपुर की पहाड़ी, इन सबसे नई मानी जाती है सोमेश्वर श्रेणी को। सोमेश्वर श्रेणी जो है वह पश्चिम चंपारण के क्षेत्र में उपस्थित है। नेक्स्ट, बिहार लोक बिहार में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? चालीस। और बिहार विभाजन से पहले कितना था? चौवन था, यानी कि चौदह जो लोकसभा क्षेत्र है अब कहाँ चले गए हैं? झारखंड के क्षेत्र में चले गए हैं। नेक्स्ट, बिहार बंगाल से अलग हुआ कब? 1912 में। नेक्स्ट, बिहार में प्रारंभिक स्तर पर अर्थव्यवस्था आधारित है कृषि पर। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित के उत्पादन के लिए बिहार अग्रणी नहीं है। पाइराइट के उत्पादन में अग्रणी नहीं है, बाकी मखाना, आलू और केला के उत्पादन में बिहार अग्रणी है। पाइराइट का भी उत्पादन बिहार में देखा जाता है। नेक्स्ट, बिहार का लगभग कितनी प्रतिशत आबादी हर साल बाढ़ से प्रभावित होती है? बिहार का 76 परसेंट जो लोग हैं वह हर साल बाढ़ से प्रभावित होते हैं। यदि बाढ़ से प्रभावित क्षेत्रों की बात की जाए तो भारत के कुल क्षेत्र का 16 परसेंट जो बिहार में है वह बाढ़ से प्रभावित होता है। भारत के कुल आबादी का 22 परसेंट जो बिहार में है वह बाढ़ से प्रभावित होता है हर साल, और बिहार के कुल क्षेत्रफल का इकसठ परसेंट के लगभग जो होता है वो बाढ़ से प्रभावित होता है। नेक्स्ट, बिहार में उत्पादन की दृष्टि से चावल के बाद दूसरा मुख्य फसल कौन सा है? गेहूं। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम सेक्रेटरी जनरल कौन थे? त्रिगवेली। वर्तमान में जो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव है वो कौन है? एंटोनियो गुटेरस। और डैग हैमरशोल्ड को इसलिए जाना जाता है कि इनका निधन एयर क्रैश में हो गया था, एयर क्रैश में इनकी इनका निधन हो गया था। नेक्स्ट, पार्लियामेंट में 2020 में कौन सा विवादित बिल पास हुआ? नहीं, कौन सा बिल पास हुआ था जो विवाद में रहा? इसका वन नंबर हो जाएगा। ऐसे तीनों बिल पास हुआ था, लेकिन जो यह बिल था वो ज़्यादा विवादित विवादित रहा था, यानी कि कृषि उत्पाद व्यापार और वाणिज्य संवर्धन सुविधा विधेयक। इसके अलावा मूल्य आसवन एवं कृषि सेवाओं पर कृषक सशक्तिकरण एवं संरक्षण अनुबंध विधेयक और आवश्यक वस्तु संशोधन बिल, ये सब पास हुआ था, लेकिन जो पहला वाला है उस पर ज़्यादा विवाद हुआ। नेक्स्ट, अमेरिका का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन है? माइक आर पोम्पियो वर्तमान में अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है। जॉन बिडेन क्या है? वह डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति के उम्मीदवार है वर्तमान में। कमला हैरिस भारतीय मूल की है, जो डेमोक्रेटिक पार्टी के तरफ से उपराष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार है। नेक्स्ट, इक्कीसवीं शताब्दी का आखिरी कुंभ मेला कहाँ हुआ था? प्रयागराज में। Next, permanent court of arbitration ने किस देश के दो नेवल अधिकारियों को का केस उसी के देश में चलाने का आदेश दिया था? इटली के दो अधिकारी थे। नेक्स्ट, 2020 के लिए बेहतरीन फिल्म के लिए ऑस्कर मिला किस फिल्म को? 2020 के लिए पैरासाइट को मिला था और 2019 के लिए ग्रीन बुक को मिला था। जोक्विन फोएनिक्स को इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था और 1917 इस मूवी को बेस्ट क्रिटिक मूवी के लिए मिला था। नेक्स्ट, प्रसिद्ध पर्यावरण विशेषज्ञ सुंदरलाल बहुगुणा किस काम के लिए जाने जाते हैं? चिपको आंदोलन के लिए। नेक्स्ट, बाथ पार्टी कहाँ का दल है जिसे बशर अल असद संबंधित है? सीरिया के। नेक्स्ट, इलाहाबाद का नया नाम क्या है? प्रयागराज। नेक्स्ट, पिनरई विजयन मुख्यमंत्री है किस राज्य के? केरल के। नेक्स्ट, नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा किसे बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया है? वर्तमान में फागू चौहान है। इसके पहले रामनाथ कोविंद, लालजी टंडन ये सभी बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं। शारजा कप का वर्तमान विजेता कौन है? पाकिस्तान शारजा कप का वर्तमान विजेता है। ऐसा माना जाता है कि पाकिस्तान सबसे ज़्यादा बार शारजा कप का विजेता है। नेक्स्ट, जापान के प्रधानमंत्री कौन है?
योशिहिदे सुगा ये वर्त, जापान के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं। डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। बोरिस जॉनसन ब्रिटेन के प्रधानमंत्री और थेरेसा मे जे थेरेसा मे कौन है? ये बोरिस जॉनसन से पहले ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थी। नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका में किसने रंग भेद नीति के विरुद्ध लंबा संघर्ष किया था? नेल्सन मंडेला ने। नेक्स्ट, अग्नि नाम जुड़ा है भारत द्वारा तैयार की गई मिसाइल से। नेक्स्ट, फैजल अल सिराज राष्ट्रपति हैं किस देश के? लीबिया के। नेक्स्ट, इजराइल देश का निर्माण किया गया था जीजों के लिए। नेक्स्ट, अगस्त 2020 में इजराइल ने किस अरब देश के साथ शांति समझौता पर हस्ताक्षर किया था? यूएई के साथ। ऐसा माना जाता है कि यूएई पहला अरब देश है जिसने इजराइल के साथ शांति समझौता पर हस्ताक्षर किया है। इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप को शांति का नोबेल पुरस्कार के लिए नामित भी किया गया था। मदर टेरेसा की जन्मभूमि है अल्बानिया, मदर टेरेसा की जन्मभूमि है। नेक्स्ट, कौन सा देश एशियन का सदस्य नहीं है? हांगकांग एशियन का सदस्य नहीं है, बाकी सिंगापुर, वियतनाम और पापुआ न्यू गिनी ये सब जो है एशियन का सदस्य है। वीमेंस डे यानी कि नारी दिवस किस दिन मनाया जाता है? 8 मार्च को। नेक्स्ट, पमोली घटक का संबंध किस खेल से है? टेबल टेनिस से। नेक्स्ट, उन दो प्रमुख राजनीतिक दलों का नाम बताइए जिनका रूस की सन 1917 की क्रांति में महत्वपूर्ण योगदान रहा था। बोल्शेविक और मेंशेविक पार्टियां। नेक्स्ट, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी बना हुआ है किस देश में? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है द हेग, नैरोबी में, द हेग में है। नेक्स्ट, नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था?
बौद्ध धर्म दर्शन के लिए इसके अलावा तर्कशास्त्र, चिकित्सा विज्ञान और रसायन विज्ञान ये सब भी वहाँ पे पढ़ाई जाती थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। वैसे उदयन जो था सबसे पहले पाटलिग्राम का निर्माण किया था और उसी ने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी के रूप में बनाया था सबसे पहले। नेक्स्ट, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस शताब्दी में हुआ था? छठी शताब्दी ईसा पूर्व में। नेक्स्ट, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी का जन्म स्थान कौन सा है? कुंडग्राम, जो वैशाली में अवस्थित है। नेक्स्ट, गुप्त युग में भूमि राजस्व की दर क्या थी? उपज का छठवां भाग। ग्रंथों में भी इसकी चर्चा होती है कि उपज का छठवां भाग कर के रूप में लिया जाना चाहिए। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? श्रीलंका अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था। बाकी अफगानिस्तान, बिहार और कलिंग जो है वह अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित था। अशोक अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष कलिंग पर आक्रमण किया था और उसी के बाद वह क्या किया था, बौद्ध धर्म को अपना लिया था। नेक्स्ट, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? पुरुषनी नदी पर। नेक्स्ट, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? नौवां मंडल। नेक्स्ट, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने। नेक्स्ट, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने। नेक्स्ट, अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और इल्तुतमिश ने जो दिल्ली में कुतुब मीनार है उसका निर्माण कार्य पूरा कराया था। नेक्स्ट, तबकात ए नासिरी के लेखक कौन है? मिनहाज उस सिरान सिराज। नेक्स्ट, बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन जिसके पर, परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा के नए प्रांत निर्माण हुआ का नेतृत्व किसने किया था?
सच्चिदानंद सिन्हा ने। नेक्स्ट, कांग्रेस में सोशलिस्ट पार्टी के पहली बैठक पटना में कब हुई थी? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी होना चाहिए। 1934 ईस्वी में। नेक्स्ट, हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता को, उनके मंत्रिमंडल को लीग के नेताओं के हिंसक व असभ्य आक्रमणों के आगे असुरक्षित छोड़ देंगे। 1946 में यह बात किसने कही थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। नेक्स्ट, 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम पर रोक लगाई गई थी। वनों के स्वतंत्र उपयोग पर रोक लगा दिया गया था। नेक्स्ट, गौरक्षा के मुद्दे पर बिहार के शाहाबाद, गया एवं पटना जिले में भयानक हिंदू मुस्लिम दंगे किस वर्ष हुए थे? उन्नीस सौ उनचालीस में। नेक्स्ट, बेगूसराय में चौकादी चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था सविनय अवज्ञा आंदोलन का। नेक्स्ट, चंपारण आंदोलन में निम्न में से कौन संबंध नहीं थे? कौन संबंधित नहीं थे? जयप्रकाश नारायण चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है, बाकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह और जेपी कृपलानी ये सब संबंधित थे। नेक्स्ट, आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई थी 21 अक्टूबर 1943 को। नेक्स्ट, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पारित किया था किस वर्ष? 1942 में। नेक्स्ट, स्वराज आम जनता के लिए होनी चाहिए, केवल खास वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की किसने? सी राजगोपालाचारी ने। नेक्स्ट, भारत सरकार अधिनियम 1935 समाप्त करती है किसको? प्रांतीय द्वैत शासन व्यवस्था को समाप्त करती है। नेक्स्ट, अगस्त 1932 ईस्वी के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत के द्वारा पहली बार एक पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया था किसके लिए?
अछूतों के लिए। नेक्स्ट, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया था किस वर्ष? 1940 ईस्वी में। नेक्स्ट, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह वक्तव्य किनका था? बाल गंगाधर तिलक का। Next, Hindustan socialist republican army के संस्थापक नेताओं में एक थे भगत सिंह। नेक्स्ट, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर कांग्रेस में पारित किया गया था किस वर्ष? उन्नीस सौ उनतीस में। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। और इसी के बाद 26 जनवरी 1930 को रावी नदी के तट पर प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाया गया और वहां पर तिरंगे को फहराया गया था। नेक्स्ट, वंदे मातरम गीत लिखा था किसने? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। और रविंद्रनाथ टैगोर ने जनगण मन का रचना किया था और अमार सोनार बांग्ला जो स्वदेशी आंदोलन के समय बहुत प्रचलित हुआ था, जो वर्तमान में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत भी है, की रचना की थी। नेक्स्ट, बंगाल विभाजन से जुड़े हुए भारत के वायसराय का नाम बताइए। लॉर्ड कर्जन, 1905 में हुआ था ये। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने। नेक्स्ट, भारतीय राजनीति में सन 1947 के बाद किस महिला का सर्वाधिक योगदान दिया? अरुणा आसफ अली ने। नेक्स्ट, यहाँ से मैथ का क्वेश्चन शुरू होता है, ये आपको सॉल्व करना है, सिर्फ आंसर मैं बताता हूँ। 141 का डी, 142 डी, 143 3, 144 2, 145 1, 146 4, 147 4, 148 One, one forty nine, three, one fifty two. इसके साथ यह सेट समाप्त होता है। आप जो स्कोर आता है उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.